वेलकम टो इस्टेटी विद ग्यान प्रकास्ट। तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कि अगर आप UP PGT में सेलेक्ट होते हैं तो आपको कितनी सलरी मिलेगी। देखो मैंने कल बताया था आपको कि अगर आप TGT में सेलेक्ट होते हो तो भी और आज बता रहे हैं कि PGT में सेलेक्ट होगे तो कितनी सलरी मिलने वाली है देखो फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात यहां पर यह होती है कि आपकी सलरी जो होती है यह टाइम टू टाइम बढ़ती रहती है ठीक है और कुछी दिनों के बाद आप इतनी सलरी बाने लगते हो कि आपको लगने लगता है यार इससे बड़ी हैं काम तो बने कुछ भी नहीं किया क्योंकि सुरुआत के कुछ महीने आप जम के महनत कर लो और उसके बाद ताउम्र आपको एक मोटी सलरी आपके एकाउंट में आती रहती है जो टाइम टू टाइम बढ़ती रहती है बढ़ती रहती है बढ़ती रहती है मतलब आपकी तो मोच हो जाते हैं समाज में इजजत रुटबा अलग से मिलता है और अगर आप retire भी हो जाएंगे फिर भी आपको इतना पैसा तो मिलता रहता है कि आपको टेंसल लेने वाली कोई बात नहीं है तो फिराल यहाँ पर बात कर रहे हैं UBPGT exam के बारे में UBPGT के form बरे गए हैं परिशा हो जाएगी 2-4-6 महिने में हो जाएगी वो रती है 47,600 रूपए DA मतलब Dearness Allowance कभी-कभी इसे 50% कल्प्रेट करते हैं और कहीं-कहीं इसे 51% फिलाल तो अगर हम देखें तो जनवरी 2024 से जो Dearness Allowance है वो 51% है मतलब 47,600 रूपए का 51% और एड हो जाएगा तो फिर आपको यहाँ पर 24,26 रूपए मिल जाएंगे Dearness Allowance आपको यहीं पर क्लियर कर देए कि जो आपका Dearness Allowance है यह साल में दो बार मिलता है यानि और बड़बड के मिलता है ठीक है तो HR अगर मान लेते हैं आपकी जो पोस्टिंग होती है वो रूरल एरियाज में होती है तो आवाज भत्ता भी मिलेगा आपको कितना मिलेगा 1870 रुपए तो आपको जो सेलरी यहाँ पर बन रही है तीनों को जोड के बनेगी यानि कि जो कुल सेलरी आपकी बनेगी वो रहेगी 73,746 रुपए अब बड़ी सांदार सेलरी हो गई 73,000 रुपए कम नहीं होते हैं बहुत पैसे होते हैं लगबग पौने लाग क्यास प्लास लेकिन पूरी सेलरी आपको नहीं मिलेगी कुछ पैसे सरकार आपकी चिंता करती है तो जब आप रिटार हो जाएंगे तब आपको देने के लिए वो NPS के अंतरकत काट लेगी तो NPS कितना करता है 10% Basic Pay और DA को जोड़ कर मैंने बताया था ना कि आपको जो Basic Pay होगा ये होगा 47,600 रुपए और DNS Lounge ये 24,260 रुपए हैं तो दोनों को जोड़ेंगे और उसका 10% निकालेंगे तो exactly यहाँ पर 7,188 रुपए आपके बनेंगे मतलब NPS के लिए ये पैसे कट जाएंगे तो आपकी जो कुल सेलरी यहाँ बन रही थी ना 37,746 रुपए इसमें से इसको ऐसे समझ लो कि 37,746 रुपए में से 7,188 रुपए आपके कट जाएंगे और आपके खाते में मतलब आपके हाथ में जो पैसा आएगा वो कितना रहेगा यह रहेगा 6,558 रुपए तो इतने पैसे मिल जाएंगे जबकि अगर आप TGT हैं तो आपको कितने पैसे मिलते थे पहली सेलरी मैंने बताया था ना तो आपको बता दूँ यह TGT वाला है 62,455 रुपए ठीक है तो आप समझ गए होंगे कि अगर आप PGT चुने जाते हैं तो आपको पैसे ज़्यादा मिलते हैं अगर TGT चुने जाते हैं तो भी आपको पैसे तो मिलते हैं इतने बुरे भी नहीं हैं तो 4,000 रुपए उपर नीचे होते हैं लेकिन अचा कुछ लोगों ने पुछा था कि TGT वालों का प्रमोशन कैसे होता है तो TGT वाले सिनियर होके PGT बनते हैं PGT के बाद अगर आपकी योगिता है तो आप प्रिंस्पल बनते हैं और अगर आपका जो पॉलिटिकल अप्रोच है वो थोड़ा अच्छा है तो आगे चलके जो बड़े-बड़े सिक्षा आयोग बनते हैं उसमें किसी प्रतिश्टित पतपर भी आप पहुंश सकते हैं तो बहुत सारी समभावनाएं हैं अगर कोई कंफ्ये है तो कमेंट करना Knowledge दन्ने बाद झाल झाल